आप देख रहे हैं डार्क फाइल्स तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की ओर मैंने जब ट्रक को सिंग जी के धाबे पर रोका तो वक्त हो रहा था रात के पौने बारा बजे का दरसल मैं सरिया लेकर बिजनोर गया हुआ था और अभी वहीं से लोट रहा हूँ खेर मैंने खाने का ओर्डर दिया फिर कुछ देर बाद सिंग जी खाना लेकर आए और खाने की थाली टेबल पर रखते हुए कहा ट्रैवर सब आज आपके साथ आपका खलासी परदेप नहीं दिख रहा जिस पर मैंने कहा वह बहुत लंबी कहानी है फिर कभी बताऊंगा और ये बोलकर मैं खाना खाने लगा खाना खा लेने के बाद मैंने सिंग जी को पैसे चुकाएं और ट्रक लेकर आगे की ओर चल दिया रास्ता एकदम सुनजान था मेरी ट्रक के अलावा कहीं कोई काड़ी वगेरा नजर नहीं आ रही थी चुकि अभी मेरी ट्रक मेन हाईवे पर नहीं थी तो इसलिए जाहिर सी बात है कि इतनी रात गए रास्ता खाली ही मिलेगा और इसलिए मुझे थोड़ा डर सा लग रहा था हालंकि ऐसे रास्तों पर चलने की हम ट्रक ड्रैवरों की आदत होती है खेर अभी मैं आगे बढ़ ही रहा था तभी मुझे ऐसा लगा जैसे हलका हो लेना चाहिए मगर फिर भी मैंने किसी तरह से खुद को रोके हुए रखा क्योंकि मैं इस रास्ते पर उतरना नहीं चाहता था मगर जब बात बरदाश्चे बाहर निकल गई तो मुझे मेरी मर्जी के खिलाफ जाना ही पड़ा लिहाज़ा मैंने ट्रक को रोट के एक साइड में रोक लिया और वहाँ से थोड़ा हट कर बेसाब करने लगा अच्छे से हलका हो लेने के बाद जब मैं ट्रक में आया तो पाया कि मेरी बगलवाली सीट का दरवाजा खोला हुआ है ये देख कर मुझे काफी हैरानी हुई क्योंकि जहां तक मुझे याद है उस साइड का दरवाजा बंद था खेर अभी मैं उस वाले दरवाजे को बंद करने के लिए बड़ा ही था कि अचानक से वो दरवाजा अपने आप ही बंद हो गया ये देख कर मैं एक बार को घबराया मगर दूसरे ही पल मैंने ट्रक स्टार्ट किया और चलने लगा लेकिन पता नहीं क्यों अब मुझे काफी अजीब सा लगने लगा था जैसे मेरे अलावा ट्रक में कोई और भी है और उपर से मुझे एक अजीब किस्म की बदबो भी आने लगी थी मुझे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब है क्या और अब मुझे हलकी हलकी घबराहट सी होने लगी थी मेरी ट्रक कुछ आगे ही कई होगी कि अचानक ही वो बदबू छूम अंतर हो गई और साथ ही मुझे अजीब फिल होना भी बंद हो गया मैं सीधे देख कर बश ट्रक चलाए जा रहा था अभी मैं कुछ आगे बढ़ा ही था तबी ट्रक के हेडलाइट की रोशनी में रोड के एक किनारे पर मुझे कोई खड़ा दिखा मगर वो जो भी था उसका चहरा साफ तोर पर दिख नहीं रहा था पर जैसे ही मेरी ट्रक उस सक्स के करीब पहुची तो मेरे होश फाकता हो गएं मेरी आखे फूल कर चौड़ी हो गएं दरसल रोड के किनारे खड़ा वो सक्स और कोई नहीं बलकि मेरा खलासी प्रदीप था जिसको मरे आज पांच दिन बीच चुके थें इस से पहले कि मैं कुछ कर पाता मेरे बगलवाली सीट का दरवाजा खुला और चलती ट्रक में प्रदीप या यूँ कहें तो प्रदीप की आत्मा आकर बैट गई मैं इस कदर डरा हुआ था कि मैं प्रदीप से नजर तक नहीं मिला पा रहा था तब ही प्रदीप ने कहा उस्ताद मैंने कहा ताना ट्रक धीरे चलाओ अगर उस दिन आपने मेरी बात मानी होती तो आज मैं जिन्दा होता प्रदीप की बाते सुनकर मुझे पच्टावा तो हो रहा था मगर उससे कई ज्यादा मुझे डर लग रहा था और अंत में वही हुआ जो नहीं होना चाहिए था गबराहट के मारे मेरी ट्रक एक बड़े बर्गत के पेड़ से जाटकराई और मैं बेहोश हो गया फिर जब मेरी आँख खुली तो मैं हॉस्पिटल के बेड़ पर लेटा हुआ था मेरा एक हाथ बहुत ही बुरी तरह से फैक्चर हो चुका था दरसल आज से कुछ दिन पहले मैं और प्रदीप उसी रास्ते से ट्रक लेकर जा रहे थें मैंने हलकी सी पी रखी थी और मैं काफी तेज गाड़ी चला रहा था प्रदीप जो की बार बार मुझे ऐसा करने से मना कर रहा था मगर मैं नसे में धुत होकर उसी तरह से गाड़ी चलाता रहा और पता नहीं कैसे तभी ट्रक का वो हिस्सा जिधर प्रदीप बैठा था वो काफी रफतार में उसी बर्गत के पेड़ से जाटक रहा जिससे प् तो दोस्तों ये थी आज की कहानी अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आप भी एनिमेटेड होरल स्टोरीज देखना पसंद करते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें डार्क टीवी चैनल को लेंक आपको नीचे अगर झाल को लेगी